Hello friends, welcome to my YouTube channel. देखिए, आज थोड़ा मौसम बहुत अच्छा है और अब ये मंथ आ गया है कि आप अपने फ्रूट प्लांट्स लगा सकते हैं। बहुत अच्छी टाइमिंग है क्योंकि आप देख रहे होंगे ग्रोथ पीरियड है ये, इसीलिए हम बारिश के दिनों में और फरवरी के महीने में ही ऐसा बोलते हैं कि आप फ्रूट प्लांट लगाएं या और भी परमानेंट प्लांट्स हैं जो भी आप लगाना चाहते हैं। बहुत बेस्ट टाइमिंग है क्योंकि धीरे धीरे जो है टेम्परेचर बढ़ रहा है, ना ज़्यादा गर्मी होगी आगे आगे और ना ज़्यादा सर्दी, तो बहुत बेस्ट टाइमिंग है। आज मैं कुछ ऐसे फ्रूट प्लांट, देखिए फिफ्टी फोर मेरे पास है, मैंने भी कुछ परचेज़ किए जो लगाऊंगी आपके साथ, सारा कुछ शेयर करूंगी। आज मैं ऐसे फ्रूट प्लांट आपको बताऊंगी जो अगर आप बिगनर्स हैं और आप स्टार्टिंग कर रहे हैं ना तो आप इन फ्रूट प्लांट से करें। ऐसा नहीं है कि आपने भी किसी का वीडियो देखा या कुछ भी किया, नहीं आज हमने एप्पल का पौधा लगा दिया, आड़ू भी लगाएंगे, आलू बुखारा, नहीं। आप स्टार्टिंग कर रहे हैं तो कुछ ऐसे प्लांट्स के साथ एक्सपीरियंस गेन कीजिए जो जल्दी फ्रूटिंग पर आते, कम केयर वाले पौधे होते हैं, वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। मेरे पास जो कलेक्शन है उसमें से मैं कुछ फ्रूट प्लांट आपके लिए लेकर आई हूँ। वीडियोस पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए और साथ ही मैं आपके साथ वो चीज़ें भी शेयर करूँगी कि पौधा खरीदते समय आपको क्या-क्या चीज़ें ध्यान रखनी है ताकि आप इस समय आप नर्सरी में जा रहे हैं तो कोई मिस्टेक ना करें। देखिए फ्रेंड्स, फर्स्ट मैं आपको आम का ही पौधा दिखा रही हूँ। आप सोच रहे होंगे कि आम और गमले में बहुत आसानी से लग जाता है, पहले ऐसा था कि नहीं लगता था या थोड़ी दिक्कतें आती। आज के टाइम में जो है इतनी स्पीशीज़ आ गई हैं, इतनी चीज़ें आ गई कि आप इन्हें बहुत आसानी के साथ लगा सकते हैं। देखिए आम का पौधा खरीदने की सबसे बेस्ट टाइमिंग भी, हालांकि बारिश भी में भी आम का पौधा हम लगाते हैं, बट मैं मानती हूँ कि ये टाइमिंग है ना जो बिगनर्स हैं उनके लिए बहुत अच्छा है। इससे भी जब आम का पौधा खरीदने जाएंगे तो अभी तो देखिए हम दिल्ली में रह रहे हैं तो बहुत तो क्या देखिए ऐसा होगा कि ना बोर आ गई होगी, बट जैसे कि यहाँ पर टेम्परेचर इस बार बहुत थोड़ा सा कम रहा और लॉन्ग टाइम सर्दी का जो इफेक्ट रहा है उसकी वजह से थोड़ा सा बोर आने में लेट हो गया है। तो आप आम का पौधा आप ज़रूर लगाइए। मेरे यहाँ पर देखिए ऑल टाइम मैंगो की वैरायटी है, दशहरी है, उसके बाद मैंने ये दो प्लांट और मंगाए हैं। इस बार मुझे इनका रिजल्ट भी देखना है, वो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी कि इनकी क्या रहता है। बट ये सदाबहार आम की जो वैरायटी है ये बहुत अच्छी है, आप इसे लगाएंगे ना आपका मन प्रसन्न रहेगा, हर समय आपको लगेगा आम खाने को मिल रहे हैं पूरे साल। अभी मैंने लास्ट में भी हार्वेस्टिंग कंप्लीट की है। देखिए सर्दी की वजह से कुछ जैसे फ्रूट्स थोड़े छोटे रह जाते हैं, जब ज़्यादा ठंड हो जाती है तो डेवलप नहीं हो पाते हैं। तो आम की जो ये वैरायटी, इसको मैं रिकमेंड करूँगी, आप आम की जो ऑल टाइम की मैंगो की सदाबहार वैरायटी होती है उसे आप ज़रूर लगाएँ। और देखिए दशहरी आम, ये तो मैं हंड्रेड परसेंट कह सकती हूँ कि छः साल से आप मेरे पुराने वीडियोस देखिए, मेरे शॉर्ट वीडियोस देखिए, बहुत अच्छे मेरे जो है इसमें आम में फ्रूटिंग होती है और कम से कम छः से सात साल इससे मेरे हो गए हैं और अब तो फिर से इसने फुटाव लेना शुरू कर दिया है। तो इसने जब मैंने इसको लगाया था इसमें पहले साल में फ्रूटिंग आ गई थी। प्लांट आप हंड्रेड परसेंट लगाइए और बिल्कुल इसे खरीद के लेकर कुछ मैं आपके साथ दस से ग्यारह फ्रूट प्लांट शेयर करूंगी, उनमें से जो आपको पसंद आए चार से पाँच पौधे आप खरीदिए। फिर देखिए पाँच पौधे आप ऐसा करिए बारिश में लगाइए ताकि आपको उनको लगाने की, जैसे कि देखिए मैं अगर ये कहूँ कि गार्डनिंग एक ऐसी चीज़ है जब आप खुद से काम करेंगे ना कुछ देखने की आपको ज़रूरत महसूस नहीं होगी, आपको अपने आप पता चलेगा आपके पौधे को कब आपको उनको दवा की ज़रूरत है, कब खाने की ज़रूरत है और कब पानी की ज़रूरत है।
और देखिए सेकंड प्लांट कमरख का प्लांट यानी स्टार फ्रूट। इसकी भी देखिए एक चीज़ और मैं बता देती हूँ, जितने भी फ्रूट प्लांट आपको लेने हैं ना सारे ग्राफ्टेड आप लीजिए और एयर लेयरिंग से रेडी। कुछ प्लांट्स ऐसे हैं जिन्हें मैंने रिकमेंड भी किया था कि आप उन्हें कटिंग से इस समय लगा सकते हैं, जैसे ग्रेप वाइन है उसे आप लगा सकते हैं, अनार को भी लगा सकते हैं अगर अच्छी स्पीशीज़ है तो। तो देखिए ये जो प्लांट है ना, देखिए मैं अगर ये कहूँ कि मेरे फिफ्टी फोर फ्रूट का प्लांट का जो कलेक्शन है आप लोगों की वजह से ही पूरा हुआ है, यानी कि बहुत सारे लोगों ने मुझे रिकमेंड करते थे मैडम, जैसे कि देखिए आपने कुछ प्लांट लगाए, मैंने कुछ लगाए, तो मैं अपनी तरफ से बताती हूँ कि नहीं ये प्लांट्स बहुत अच्छा जो रिजल्ट देता है, और आप भी मुझे बताते हैं, मैं भी आपको बताती हूँ कि उसी तरीके से जैसे मैंने भी अपने प्लांट का कलेक्शन किया है, तो कमरख का प्लांट मेरे व्यूवर्स ने, मैं हमेशा वीडियो में बताती हूँ, उन्होंने मुझे बताया कि इसे आप लगाइए और वाकई इसको लगाने के, अगर आप इसको अभी लगाएंगे ना इस फरवरी में, तो मई से जून में आप इसमें अच्छी फ्रूटिंग ले सकते हैं। तो ये बहुत ही अच्छा, देखिए सारे जो मेरे प्लांट्स हैं, देखिए मैं पॉट नहीं दिखा पाऊंगी शायद वीडियो में, हो भी सकता है, तो ये इस तरीके से सारे मेरे कंटेनर में जो हैं लगे हुए हैं। इस समय तो आप देख रहे हैं कि लीव्स नहीं है, कुछ फ्रूट्स अभी भी, यानी कि पूरे साल भर फ्रूटिंग करता है। अब इसमें नए फुटाव शुरू होंगे। देखिए स्पेस कम है इसलिए मैं बहुत अच्छे से अपने प्लांट नहीं दिखा पाती हूँ, एक दूसरे में मर्ज हो जाते हैं। अब हालांकि मैंने और फ्रूट प्लांट भी मंगाए और आप देख रहे हैं मेरे टेरेस पर जगह नहीं है। का जो ये प्लांट है उसे आप ज़रूर लगाएं। ऐसे ही अमरूद, अमरूद तो सभी जानते हैं, बहुत हार्डी प्लांट है, डिजीज़ फ्री प्लांट है, बस कुछ एक केयर इसकी आप करें ना तो कोई दिक्कत नहीं होगी, बहुत अच्छे इसके रिजल्ट्स होते हैं। तो अमरूद का प्लांट भी है वो बहुत आसानी से लग जाता है, और अक्सर क्या है एयर लेयरिंग से रेडी भी प्लांट आपको ये आसानी से मिल जाते हैं, तो आप उसे लगाइए। देखिए मेरे पास ये सेब का प्लांट है, मैं इसे रिकमेंड नहीं कर रही हूँ क्योंकि जब हम खरीदते हैं ना तो आपको एक पता होना चाहिए, सेब का पौधा जैसे अगर आप खरीदते हैं तो रूट स्टॉक वाला लीजिए, सीड्स पे ग्राफ्टिंग हुआ प्लांट ना लेके आप रूट स्टॉक वाला प्लांट ले, वो जल्दी फ्रूटिंग करता है। इसलिए इन्हें आप जब इनका अच्छा एक्सपीरियंस आपका काउंट हो जाए तब आप आड़ू आलू बुखारा भी आप गमले में लगा सकते हैं, ये भी एक से दो साल में फल दे देते हैं। अनार मेरा फेवरेट फ्रूट प्लांट है, बहुत आसानी से लगने वाला। हालांकि बहुत सारे लोगों के कमेंट्स आते हैं कि वो फ्रूटिंग गिर जाती है, फ्लावरिंग प्रॉपर तरीके से नहीं हो पाती। वो कुछ रीजंस थे, मैंने वीडियो में शेयर भी किए थे कि ऐसा क्यों होता है, आपको क्या करना है। मैं फिर से एक वीडियो इस पर जल्दी एक लेकर आऊँगी जल्द, क्योंकि अनार के प्लांट्स की काफ़ी सारी आती हैं कि फ्लावरिंग बहुत गिर जाती है। देखिए आप देख रहे हैं दो मेरे अनार ये फट गए थे और ये मैंने अपनी बर्ड्स के लिए छोड़े हुए हैं और ये बहुत अच्छा प्लांट है। हाँ, बस यही मैं कहूँगी कि जैसे क्या होता है कई बार किसी का कि अनार उनका बहुत टाइट होता है, दाने में ऐसा होता है, तो उसके लिए आप अच्छी वैरायटी लगाए, भगवा वैरायटी लगाए, बहुत अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा। मेरे पास यहाँ लगा हुआ है, उसका दाना भी बहुत सॉफ्ट है और साथ ही साथ वो अंदर से बहुत ही जैसे ब्लैकिश डार्क जो मेरून कलर होता है उसके टाइप्स के उसके अंदर वो है। देखिए वो बर्ड्स बिल्कुल वहाँ पर आ गई हैं और वो अनार के लिए इस समय धूप आ गई है तो वो अपने गार्डन में आती है खाने के लिए, तो कुछ फ्रूट्स मैंने उनके लिए छोड़े हुए हैं।
और नेक्स्ट प्लांट ये ज़रूर आप लगाइए, तीन से चार महीने में ही फल आ गए। मैंने शेयर किया था, शहतूत का मलबरी का प्लांट है। और देखिए अब इसमें फिर से फुटाव शुरू हो गए हैं, ये देखिए। तो बहुत अच्छे फ्रूट्स भी बहुत अच्छे लगते हैं। आप एक से दो पेड़ लगा लीजिए, आपकी फैमिली की रिक्वायरमेंट पूरी हो जाती है। देखिए छोटी फैमिली की मैं बात कर रही हूँ कि उनकी, मेरे तो जैसे कि मैं ही, मुझे ही ज़्यादा शौक है तो मेरे काफ़ी हद तक ये ज़रूरतों को पूरा कर देता है। तो इसका प्लांट भी आप अपने गार्डन में ज़रूर लगाएँ। और देखिए फ्रेंड्स, एप्पल बेर तो सभी जानते हैं, बहुत आसानी से लगने वाला पौधा है। और इसे अभी आप फरवरी में ऐड करेंगे अपने गार्डन में और सितंबर का जब मंथ आएगा ना तो उसमें फ्रूटिंग हो जाएँगी। और वाकई इतने फल लगते हैं ना इसमें, आप ग्रीन जो थाई की एप्पल बेर की वैरायटी वो लगा सकते हैं, बाल सुंदरी लगा सकते हैं, कश्मीरी एप्पल बेर लगा सकते हैं, बहुत सारी वैरायटी हैं, उनको आप लगाइए, काफ़ी बेहतर जो है आपको रिजल्ट मिलेंगे। ज़रूर इसे अपने गार्डन में मैं रिकमेंड करूँगी कि इसे आप ऐड कीजिए। देखिए फ्रेंड्स, ये अंजीर का पौधा है। अभी तो देखिए आपको पत्ते नज़र नहीं आ रहे होंगे, हालांकि अब इसमें फुटाव शुरू हो गया है। अंजीर की अच्छी वैरायटी लगाइए आप, ऐसे नहीं कोई भी अंजीर कटिंग से लग जाएगा। इसका मैं कह रही हूँ कि आप कहीं से भी इसकी इस समय मदर प्लांट कहीं भी लगा हुआ है तो मैंने देखिए आपके साथ वीडियो भी शेयर की, इस तरीके की थिकनेस वाली पाँच छः कटिंग लगा लीजिए और एक साल में ही कटिंग में भी फ्रूट्स आ जाते हैं। तो इसका पौधा आप नहीं भी खरीदना चाहते ना, तो इसे आप कटिंग से आसानी से ग्रो कर सकते हैं। और इसमें मेरे इतने छोटा सा पौधा है, उसमें देखिए इतनी अच्छी मेरे इसके अंदर जो है अंजीर लगती है और दो पौधे मैंने इसके लगाए हुए हैं। तो अंजीर का पौधा भी जो है आप लगा सकते हैं। देखिए थोड़ी सनलाइट वीडियो में आ रही होगी। और देखिए फ्रेंड्स, लेमन बहुत अच्छे से सभी के यहाँ पर इस समय फ्लावरिंग हो रही होगी, फ्रूटिंग भी हो रही होगी। तो ये जो नींबू की जो कागजी वैरायटी है, बारहमासी वैरायटी होती है, उसे आप लगाएं पूरे साल। इसमें इस तरीके से देखिए आप एक चीज़ नोटिस करेंगे, इसमें देखिए आपको बड़े छोटे और फ्लावरिंग ये सब पूरे साल चलता रहता है। तो इससे आप अच्छे से फल ले सकते हैं। इसके लिए आप अगर 16 इंची का भी पॉट रखेंगे ना तो बहुत ज़्यादा, क्योंकि झाड़ीनुमा पौधे होते हैं, अगर मैं नींबू की बात करूँ तो काफ़ी बेटर जो है रिजल्ट देते हैं। तो नींबू का पौधा आप ज़रूर से ज़रूर अपने गार्डन में ऐड कीजिए। आप देखेंगे कि आपको अपनी ज़रूरत भर के दो पौधे अगर आपने लगा लिए, हालांकि मैंने एक ये वाला लगाया हुआ और एक मेरे पास सीडलेस लेमन है, ये जो पास वाला सीडलेस लेमन है, इसमें भी काफ़ी अच्छे जो है नींबू लगते हैं। उनका साइज़ काफ़ी बड़ा होता है और उसमें एक भी सीड नहीं होता है। और दूसरी एक चीज़ ये भी है कि थोड़ा सा बस इतना ही डिफरेंस होता है कि वो ज़्यादा खट्टा होता है, ये थोड़ा सा कम खट्टा होता है, बहुत ज़्यादा अंतर नहीं होता है, बट इस साइज़ में काफ़ी बड़े होते हैं। और फ्रेंड्स देखिए ऑरेंज, आप नागपुरी ऑरेंज लगाइए, बहुत बहुत अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलेंगे, काफ़ी अच्छे से ग्रो होती है। देखिए जैसे कि मैं आपको ये बता रही, नींबू है, संतरा है, आपका माल्टा है, किन्नू है, ये ऐसे प्लांट हैं, इन्हें ज़्यादा केयर की ज़रूरत नहीं होती है। इसके वीडियो भी मैंने देखिए शेयर किए हुए, बहुत बड़े बड़े बिग साइज़ के इसमें मेरे गवावा लग, सॉरी संतरे लगते हैं। तो आप इसे अपने गार्डन में ज़रूर ऐड कीजिए, काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। देखिए इस समय तो फ्रूटिंग का टाइमिंग नहीं है, बट आप पुराने वीडियोज़ आकर देखेंगे बेटर तरीके से इसमें संतरे लगते हैं और हर साल लगते हैं। इसे भी जो है आप अपने गमले में ज़रूर लगाएं।
और देखिए अंगूर की जो ये बेल है, आप कोई सी भी लगा सकते हैं, ब्लैक लगाइए, ग्रीन लगाइए, मेरा ये ब्लैक है। और अब इसमें फल आने की बस तैयारी होने वाली, नए फुटाव शुरू हो जाएंगे। अभी आप बेल की कंडीशन पे मत जाइए, इसमें फिर से फुटाव शुरू होंगे, फ्लावरिंग भी अब कुछ टाइम में इसमें स्टार्ट हो जाएगी। तो ये एक साल के अंदर इसमें भी जो है बहुत जल्दी फल आते हैं। तो आप अंगूर के पौधे को भी गमले में ज़रूर शामिल करें, काफ़ी अच्छे फल देता है। फ्रेंड्स देखिए ये जो है माल्टा का पौधा है और इस बार मेरे पहली बार इसमें माल्टा लगे, यानी कि मैंने भी एक साल में ही इसे लगाया था और इतने ज़बरदस्त माल्टा लगे। साइज़ में भी अगर आप देखेंगे ना, इतना बड़ा साइज़ था। आप मैंने वीडियो शेयर किए हुए हैं, आप देखिए उन्हें जाकर, तो कैसे इन्हें तैयार किया जाता है, कैसी मिट्टी में लगाया जाता है, वो सब मैंने आपके साथ वीडियो शेयर किए हुए हैं। तो आप जो है माल्टा को भी आप कम, सॉरी हाँ ये मा किन्नू है मेरा, किन्नू का पौधा है, बहुत कंफ्यूज हो जाती हूँ आजकल कि माल्टा उधर लगा हुआ है, किन्नू का पौधा है, इसे आप गमले में लगाइए। अभी मैं आपको माल्टा का पौधा भी दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, ये मेरा माल्टा, इस बार इसके अंदर फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई, पहले साल ही है क्योंकि अभी बहुत सारे पौधे मैंने अपने गार्डन में अभी ऐड किए हैं। तो देखिए इसमें भी फ्लावरिंग आ गई है। अभी एक साल इसे फरवरी में, मार्च में होगा इसे एक साल खरीदे हुए, और इस साल देखिए आ गई इसमें भी फ्लावरिंग। और ये नए इस तरीके से देखिए प्रिपरेशन मैंने कर दी थी, तो नए फुटाव और ये सब शुरू हो गए हैं। तो किन्नू को भी, सॉरी माल्टा का जो पौधा है उसे भी आसानी से गमले में लगाया जा सकता है। तो फ्रेंड्स कुछ पौधे मैंने आपके साथ शेयर किए हैं, इन्हें आप ज़रूर लगाइए। हाँ, आपको ये चीज़ देखनी है कि पौधा इस तरीके से ग्राफ्टेड होना चाहिए। और जब भी आप पौधा खरीद रहे हैं तो आपको एक काम और करना है कि इसको चेक करें कि हेल्दी हो ये, यहाँ से इस तरीके की कोई डिजीज़ ना लगे, इसमें ऐसा नहीं होना चाहिए। और यहाँ से एक चीज़ और देखिए, जैसे ग्राफ्टेड यहाँ पर हो रहा है ये, इस जगह से जैसे ही ग्राफ्टेड हो रहा है, अगर ग्राफ्टेड एरिया से नीचे आपके कोई भी ब्रांच निकल रही है तो उसे रिमूव कर दीजिए, उसे बिल्कुल बढ़ने नहीं दीजिए। कई बार क्या होता है यहाँ पर आपके ना ब्रांच निकल रही होगी तो उसे बिल्कुल कट करके अलग कर दे, वरना क्या होता है ये बीज वाला नीचे पौधा होता है, ये डेवलप होना स्टार्ट हो जाता है और हमारा मेन पौधा ख़राब हो जाता है, क्योंकि सालों साल चलने वाले पौधे हैं। तो ये एक चीज़ को ध्यान रखना है। जैसे कि अब ये पौधा है, इसमें एयर लेयरिंग का पौधा है, तो यहाँ पर इसमें कहीं से भी ब्रांच निकले कोई दिक्कत नहीं है, बट ग्राफ्टेड पौधे में आपको ये चीज़ ध्यान रखनी पड़ेगी। तो ये कुछ चीज़ें मैंने आपके साथ शेयर की हैं। आप ये फ्रूट प्लांट बताएं, आप इन्हें ज़रूर गार्डन में ऐड कीजिए। और अगर आपको मेरे तरीके से और भी बहुत सारे फ्रूट प्लांट लगाने हैं तो आप वो सभी लगा सकते हैं। शुरुआत करनी है तो इन पौधों से करके देखिए, काफ़ी बेहतर रिजल्ट मिलेंगे। वीडियोस पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you.